तो आपने सुने होंगे एक तीर से दो निशाने, लेकिन इस वीडियो को देखकर आप करने वाले हो एक तीर से तीन निशाने, क्योंकि आप इस वीडियो में सीखने वाले हो तीन चीजें कि किस टाइप की वेस्टर्न ड्रेसेस मार्केट में अवेलेबल हैं और वो कौन से बॉडी टाइप के ऊपर अच्छी लगेंगी। दूसरी चीज आप ये सीखोगे कि रेड कलर के साथ या रेड से मिलते जुलते कलर्स के साथ हमें किस कलर्स की एक्सेसरीज को यूज करना चाहिए या एक्सेसरीज को यूज करते वक्त हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। और तीसरी चीज है उन लोगों के लिए जो वैलेंटाइन डेट पर जाने वाले हैं अपने बॉयफ्रेंड या अपने हस्बैंड या अपनी गर्लफ्रेंड्स के साथ, या आप खुद अपने साथ भी जा सकते हो, तो आप किस तरीके से ड्रेसअप हो सकते हो वैलेंटाइन के लिए। तो चलिए सीधा चलते हैं आपकी style की जर्नी में आगे। ये जितनी भी आउटफिट्स आज आप देखने वाले हो इस वीडियो के अंदर वो सब हैं अमेज़न से और उन सब के लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिएगा। अमेज़न के ऊपर एक्सचेंज और रिटर्न काफी ज्यादा इजी है, तो आप बिल्कुल तसल्ली से कर सकते हो अमेज़न से ऑनलाइन शॉपिंग। तो चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे। और अब आपको मेरी आवाज सुनाई देगी कैमरे के पीछे से, क्योंकि आप देखने वाले हो मैंने कैसे style किया है कुछ डिफरेंट टाइप ऑफ ड्रेसेस को।
तो फर्स्ट है ये रेड बॉडीकॉन ड्रेस। वैसे बॉडीकॉन जो सिलवेट है वो ज़्यादातर आर ग्लास बॉडी शेप के ऊपर अच्छी लगती है, लेकिन आप बिल्कुल एक्सपेरिमेंट कर सकती हैं इसको पहनने का, जैसा कि मैं पियर बॉडी शेप हूँ और मैंने इसको ट्राई किया है, क्योंकि इस सिलवेट की सबसे अच्छी बात ये होती है कि ये आपकी वेस्ट को एक बहुत ही अच्छी डेफिनेशन देती है। तो आप बिल्कुल इसको पहन सकते हैं। कुछ लोग इसके अंदर अगर कॉन्शियस फील करें तो बिल्कुल आप कैरी कर सकते हैं बॉडी शेपर्स को भी ऐसी ड्रेसेस के अंदर। मैंने यहाँ पर रेड हील्स को कैरी किया है और एक्सेसरीज में मैंने यहाँ पर यूज़ किया है रोज़ गोल्ड कलर को। रेड के साथ जो रोज़ गोल्ड है वो काफ़ी अच्छा कॉम्प्लीमेंट करता है रोज़ गोल्ड कलर, क्योंकि जो गोल्ड कलर है जब हम ब्राइट गोल्ड कलर को यूज़ करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा ब्राइट लगने लगता है, कितनी बार वो जाजी भी लगने लगता है रेड कलर के साथ। तो जो रोज़ गोल्ड है वो थोड़ा सा माइल्ड कर देता है इस कॉम्बिनेशन को। और यहाँ पर जो मैंने हैंडबैग लिया है वो है टैन कलर में, और जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल है ऑफिस पार्टीज़ के लिए। आप किटी पार्टी में जा रही हैं या कोई आप बर्थडे पार्टी अटेंड करने वाली हैं, एंड डेफिनेटली अगर आप कॉफ़ी या वैलेंटाइन डेट पर जा रही हैं तो भी आप इस ड्रेस को ट्राई कर सकती हैं। नेक्स्ट जो ड्रेस है वो है ए लाइन शेप ड्रेस, और ऐसी जो ड्रेसेस होती हैं वो ज़्यादातर बॉडी शेप के ऊपर अच्छी लगती हैं, खासकर जो लोग अपने स्टमक के या लोअर बॉडी के बल्जेस को हाइड करना चाहते हैं। ये पर्टिकुलरली जो ड्रेस है अमेज़ॉन से, ये प्योर जॉर्जेट मटेरियल में है, काफ़ी अच्छी ड्रेस है, आगे बटन्स लगे हुए हैं, और एक ऐसी सिलवेट मैं कहूँगी जो कि बहुत ही ज़्यादा सेफ़ है, लाइक बहुत एलिगेंट लुक आपको देगी, एक बहुत ही डिसेंट लेंथ है और ऑफ कोर्स ये स्लीवलेस भी नहीं है, तो जो लोग बहुत ज़्यादा कॉन्शियस फील करते हैं कि हमें स्लीवलेस भी नहीं पहनना है और लेंथ भी काफ़ी अप्रोप्रिएट होनी चाहिए, तो आपके लिए ये एक अच्छी चॉइस हो सकती है। मैंने यहाँ पर इसको टैन कलर की सैंडल्स के साथ style किया है। टैन कलर बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट करता है रेड कलर के आउटफिट्स को। और jewellery में मैंने यहाँ पर रोज़ गोल्ड ही एक्सेसरीज़ को कैरी किया है। ऐसी ड्रेसेस के साथ jewellery जितनी ज़्यादा डेलिकेट होगी उतनी ज़्यादा आप एलिगेंट लुक जो है क्रिएट कर पाएंगे। और बहुत ही अच्छा लुक है, बहुत ही कंफर्टेबल है और आप बिल्कुल इसको ईजीली मेरे ख्याल से कहीं भी कैरी कर सकते हैं। ऑफिस में कैरी कर सकते हैं, किटी पार्टीज़ में कैरी कर सकते हैं, बर्थडे एनिवर्सरी पार्टीज़ में कैरी कर सकते हैं। रेड अपने आप में ही बहुत खूबसूरत कलर होता है और इंडियन स्किन टोन पे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। नेक्स्ट ड्रेस है एक शॉर्ट ड्रेस। आ, मैं इसको शॉर्ट इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इस लेंथ को, लाइक ये लेंथ मेरे लिए शॉर्ट है, मैं इससे ज़्यादा शॉर्ट नहीं पहनती हूँ, लेकिन बिल्कुल आप इससे भी शॉर्ट पहन सकते हैं अगर आप कंफर्टेबल हैं तो। इस ड्रेस की सबसे अच्छी बात यह है कि फैब्रिक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी इस तरीके का फैब्रिक है कि फॉल बड़ा अच्छा आ, किया इस फैब्रिक ने मेरी बॉडी के ऊपर, लाइक जितने भी फ्लॉजेस हैं उन्हें बहुत आराम से हाइड कर दिया। आजकल मैंने थोड़ा वेट भी पुट ऑन किया हुआ है तो मैं कॉन्शियस नहीं फील कर रही थी इस ड्रेस के अंदर। और पर्ल jewellery को मैंने यहाँ पर कैरी किया। ये आ, आप कह सकते हैं कि चेरी कलर की ड्रेस है, लाइक काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट कर रही थी पर्ल jewellery इस कलर को, क्योंकि जब हम इस कलर की अंडरटोन में जाते हैं तो ये एक आप कह सकते हैं कूल अंडरटोन का कलर है, इसीलिए ये पर्ल jewellery के साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और मेरी जो हाई हील्स मैंने कैरी की है उसमें भी पर्ल का वर्क है जो हील्स के ऊपर किया गया है, तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट कर रही थी सारी एक्सेसरीज ही। और ये जो बैग है ये तो मेरी हर एक आउटफिट के साथ चल जाता है। ये मेरा एक ऐसा गो टू बैग है कि अगर कुछ ना समझ में आए तो मैं इस बैग को ले लेती हूँ। लाइक उन ओकेजन्स के लिए बहुत अच्छी ड्रेस है अगर मैं आपको कहूँ, जब आप यंग दिखना चाहते हो या आपको लग रहा है कि मेरा style बहुत बोरिंग सा हो गया है, या आपके अंदर अचानक से ही एक दिन आपको लगा कि मैं बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल कपड़े पहन रही हूँ, आज मुझे थोड़ा मॉडर्न लुक क्रिएट करना है। लाइक like, मुझे ऐसी अलग अलग फेजेस से मैं गुजरती रहती हूँ, तो I hope कि आपकी लाइफ में भी ऐसे फेजेस आते होंगे, तो बिल्कुल आप इस ड्रेस को ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट है मेरा फेवरेट style और वो है ये लॉन्ग ड्रेस। आप ना ऐसी ड्रेसेस के साथ कभी गलत नहीं हो सकते।
लेंथ तो डेफिनेटली काफ़ी सेफ एलिगेंट है, लेकिन आप बहुत ज़्यादा टॉल एंड स्लिम लगते हैं ऐसी ड्रेसेस में। ये ड्रेस बहुत क्यूट है, पोल्का डॉट्स हैं इसके ऊपर और मेरी काफ़ी फेवरेट है ये polka dot printing. Full sleeves है, ट्रांजिशन वेदर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। नेकलाइन भी इसकी हाई नेकलाइन है। वेस्ट पर डेफिनेशन के लिए आपको बेल्ट दी गई है। Overall one of my favourite dress. Feel बहुत अच्छा है ड्रेस का, प्योर शिफॉन फैब्रिक आप कह सकते हैं। लाइक like, uh, जो लोग भी थोड़ा सा भी कॉन्शियस फील करते हैं ना ड्रेसेस पहनने में, उनको मेरा सजेशन रहेगा आप इस ड्रेस से स्टार्ट कीजिए, uh, आपको प्यार हो जाएगा ऐसी ड्रेसेस के साथ। मैंने यहाँ पे सिंपली अपने गोल्ड लूप्स पहने हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं की है। एक रिंग पहनी है जिसमें गोल्ड टच है। लाइक मैंने बहुत ज़्यादा एक्सेसराइज किसी भी ड्रेस को नहीं किया है और यहाँ पर मैंने हाई हील्स को ही कैरी किया है क्योंकि ये जो हील्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा ड्रेसी हैं और एक ऐसी हील्स मुझे लगता है सबके पास होनी चाहिए। एंड लास्ट में है ये एक uh, मेरा one of my favourite clutches. ये क्रीम कलर में है जिसके ऊपर थोड़ी सी एम्ब्रॉयडरी की एम्बेलिशमेंट है, जरकॉन्स लगे हुए हैं। तो अगर आपकी कोई ड्रेस बहुत ज़्यादा लाइक ड्रेसी ना हो, उसके ऊपर कोई वर्क ना हो, तो आप बिल्कुल ऐसे क्लचेस को कैरी करके अपने style को इम्प्रूव कर सकते हैं। हर एक बॉडी टाइप के लिए ही काफ़ी परफेक्ट सिल्वेट है इस ड्रेस का और इजीली आप अपने बल्जेस को भी हाइड कर पाएंगे। और मैं हमेशा इस बात का ध्यान रखती हूँ कि कोई भी आउटफिट जब हम कैरी करें ना तो हम कभी भी अपने फ्लॉजेस को लेके कॉन्शियस ना फील करें। तो जब भी मैं अपने वीडियोस के लिए भी आउटफिट्स को पिक करती हूँ, इस बात का ध्यान मैं ज़रूर रखती हूँ। नेक्स्ट जो ड्रेस है वो है एक इंडो वेस्टर्न ड्रेस, यानी कि जो सिल्वेट है उसे आप काफ़ी मॉडर्न कह सकते हैं, लेकिन जो प्रिंट है इस ड्रेस का वो एक ethnic प्रिंट है। कॉटन मटेरियल की ये ड्रेस है, काफ़ी प्रैक्टिकल सी ड्रेस है डेली लाइफ के लिए, घर में पहनने के लिए भी, और आप अगर इसको बाहर आउटिंग के लिए भी कैरी करना चाहते हैं तो काफ़ी कंफर्टेबल सी ड्रेस है ये। और ये इस तरीके की सिल्वेट है जो कि जो भी लोग इस बात से स्ट्रगल कर रहे हैं कि उनकी जो लोअर बॉडी पार्ट है वो हैवी है, तो इस तरीके की सिल्वेट आपको बहुत ज़्यादा काम आएगी। और जिन लोगों के भी कॉलर बोन्स या उनकी अपर बॉडी जो है वो उनका बेस्ट फीचर है, तो उनके लिए ये सिल्वेट काफ़ी ज़्यादा अच्छी सिल्वेट है। और इस तरीके की ड्रेसेस को जंक jewellery काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट करती है। लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अगर आप किसी ऐसी आउटिंग के लिए style कर रहे हैं अपनी ड्रेस को जो कि एक काफ़ी स्पेशल आउटिंग है, तो आप थोड़े बोल्ड स्टेटमेंट पीसेस को कैरी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप वर्क वेयर के लिए कैरी कर रहे हैं ऐसी ड्रेसेस को, उसके लिए अगर आप डेलिकेट जंक jewellery को यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर लगेगा। मैंने यहाँ पर मोजरीज को कैरी किया है इस ड्रेस के साथ। गुजराती वर्क का ये टैन हैंडबैग है जो मैंने इस ड्रेस के साथ style किया है।
लुक जो है बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल है, मुझे बहुत अच्छा लगा पर्सनली ये लुक, लेकिन आपको ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन सा लुक आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है।
आई होप कि मेरा आज का वीडियो आपकी ज़रूर मदद करेगा अगर आप ढूंढ रहे थे कुछ अच्छी ड्रेसेस अपने लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मैं मिलूंगी बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep going and keep growing.